तो हेलो दोस्तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले है वन प्लस नोड थरीकी तो यह मतलब कि आपको जून के महिने में देख कोने को मिल जाएगा के लिए महिने में आपको यह लॉंच होगा तो आपके आहात में आ जाएगा तो आज हम बॉक्स करेंगे और आपको बता देखने में जाती है जो तगडी डिजाइन के साथ आता है वन प्लस का यह मोबाइल नोड थरी तो हम बात के लेते हैं इसकी जो डिस्प्ले डिस्प्ले आप काफी बिड़ा देखने मिल जाए इसके अंदर आपको 6.72 इंच की फुल एच्टी प्लस एमूलेट डिस्प्ले देखने मिलते हैं 90Hz की रिफ्रेश डेट तो यह काफी 90Hz की नहीं है मतलब 120Hz की दे रहे हैं आदे ब्रांड तो यह मतलब यह 19Hz की रिफ्रेश डेट दे रहाए आपको तो इसके अंदर आपको डोल मी जाना और एचेड या 10 वगयरा सभी का सब देखने मिल जाते हैं इसकी अंदर जो काफी वीडियो आप जो बीकॉंटेंट वेरा जूम करते हो तो काफी तकड़ा देखने मिलता बैटर वालिका इसमें पर इसमें पर आपको डिश्यों काफी तकड़ी होती है तो हम बात करें इसकी जो प्रोसेसर प्रोसेसर आता मीडियाटेक एमटी 6983 हम बात के लेते हैं आपको रेम मिलते हैं से अंदर आठ एक्सटाइस वाली में तो LPDDR4X UFS 3.1 इस्टाइब यूज की गई है इसमें हम बात के लेते हैं केमरा पार जो आपको केमरा मिलता है इसमें आपको त्रीपल केमरा सेट अप देखने हो प्रैमरी प्लस आठ में आप को जून के महिने में देख को नहीं मिल जाएगा कि अगले में आपको यह लांच हो गा तो आपके आप में आजाएगा तो आज है इसके मुझे करें और आपको बताएंगे प्रैस्टूप और के लिए तो हम जो बॉक्स पॉपन के अंदर आपको कुछ इंदर हैं को कुछ इसके अपको बाइप से डाटके बाले हैं इसके में जाती है तो तकडी डिजाइन के साथ आता है ओन प्लस का यह मोबाइल नोड थरी तो हम बात के लेते हैं इसके जो डिस्प्ले जो डिस्प्ले आप काफी बिड़ा देखने मिल जाए इसके अंदर आपको 6.7 2 इंच के अधे ब्राइं तो यह मसला फिये 1 इंचे में आपको तो तो इसके अंदर आपको डोल में चैना और आए जल रटे आपको सब देखने महिंभा जाते इसकी डिस्प्ले के अंदर जो काफी बिड़ा तॉर आप जो भी नोगे नोगे है इसके तो काफी प्ले देखनी होगी क बेटर वालिका इसमें कॉंट्रिल जूम देखने हुए